So hi everyone, this is Saurabh Thakur. और जैसा कि मैंने कहा था कि हम Literary Criticism शुरू करने वाले हैं और आज का लेक्चर जो है वो बहुत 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 ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि Plato के बारे में मैं आपको हर एक चीज बताने वाला हूं आज, जो कि हमारे लिए as a student of English literature, UGC NET aspirant, हमारे लिए बहुत ही बहुत ही बहुत ही ज्यादा जरूरी है। तो आज इस वीडियो को पूरा देखना, इस लेक्चर को पूरा देखना, बहुत मेहनत लगी है इसे बनाने में, और अगर आपने इसको पूरा देख लिया तो आपकी रगों रगों में Plato नामक खून दौड़ेगा, ठीक है। तो चलो, सबसे पहले ये पहला लेक्चर है Literary Criticism का, तो मैं नहीं चाहता था कि मैं अलग से इसके लिए कोई वीडियो बनाऊं कि Literary Criticism होता क्या है। मैं पहले भी समझा चुका हूं शायद थियरी की वीडियोस में कि Literary Criticism थोड़ा सा समझ लेते हैं ना कि क्या है। अब देखो Criticism क्या है, हम किसी को कहते हैं यार वो बहुत क्रिटिसाइज करता है, यार वो बहुत Criticism करता है या फिर करती है, ठीक है। तो Criticism हमें हमेशा लगता है कि कोई आपके बारे में कोई बुरी बात बोल रहा है तो वो Criticism है, नेगेटिव, लेकिन ऐसा नहीं है, ठीक है। Criticism का मतलब है जब आप किसी भी चीज को एनालाइज कर रहे हैं, उसे इंटरप्रेट कर रहे हैं या फिर जज कर रहे हैं, आप उसको नेगेटिवली भी कर सकते हैं और पॉजिटिव तरीके से भी कर सकते हैं, ठीक है। दोनों ही तरीके से। Criticism का मतलब सिर्फ नेगेटिव नहीं होता है, Criticism का मतलब होता है नेगेटिव और पॉजिटिव तरीके से आप किसी को भी क्रिटिसाइज कर रहे हैं, जज कर रहे हैं, ठीक है, या फिर कमेंट कर रहे हैं किसी पे, ठीक है। चलो देख लेते हैं। The art of practice of judging, ठीक है, and commenting on the qualities and character of a literary work. किसी भी लिटरेरी वर्क के क्वालिटी या फिर कैरेक्टर पे जब हम कमेंट करते हैं, जज करते हैं, उस आर्ट को हम Criticism कहते हैं, Literary Criticism कहते हैं, ठीक है। तो Literary Criticism और Literary Studies भी इसे कहते हैं, इज द Study इवेल्युएशन। देखो जब हम एग्जाम कुछ देते हैं तो उसको इवेल्युएट करता है हमारा टीचर कि उसमें कितना सही है कितना गलत है। तो उसी तरीके से जो एक क्रिटिक होगा वो भी इवेल्युएट करेगा एक लिटरेरी वर्क को कि इसमें क्या अच्छा है क्या बुरा है, क्या होना चाहिए क्या नहीं होना चाहिए, ठीक है। कुछ अपने ओपिनियंस भी वो उसमें देगा। एंड इंटरप्रिटेशन ऑफ लिटरेचर, जैसा कि मैंने बताया इंटरप्रिटेशन है। मॉडर्न Literary Criticism, ध्यान देना, मॉडर्न Literary Criticism जो है वो Literary Theory से कहीं ना कहीं इन्फ्लुएंस हुआ है, है ना। एंशिएंट Literary Criticism नहीं है ये, ये मॉडर्न Literary Criticism है जो कि Literary Theory से हुआ है हमारा influence. Which is the philosophical discussion of literature's goals and methods. Literary theory क्या है? एक फिलोसॉफिकल डिस्कशन है लिटरेचर के गोल्स के और मेथड्स के। देखो Literary Theory क्या है, सिंपली एक थियरी जो है एक टूल है, ठीक है। अब मुझे कुछ भी क्रिटिसाइज करना है, किसी भी वर्क को इवेल्युएट करना है, तो मैं कोई ना कोई थियरी अप्लाई करूंगा, है ना। जैसे कि मुझे कोई वर्क को इवेल्युएट करना है, जज करना है, तो मैं हो सकता है मैं मार्क्सिस्ट पर्सपेक्टिव से करूं या फिर फेमिनिस्टिक पर्सपेक्टिव से करूं, है ना। तो वो जो चीज है वो हमारी थियरी है। जो जब हम थियरी को अप्लाई करते हैं तो वो Criticism हो जाता है। तो some critics consider literary criticism as a practical application of literary theory, जैसा कि मैंने भी कहा, because criticism always deals directly with particular literary works.
While theory में भी मोर जनरल और एब्स्ट्रैक्ट। जो Criticism है वो डायरेक्टली एसोसिएटेड है किससे, किसी लिटरेरी वर्क से। एंड थियरी में भी मोर जनरल, ज्यादा जनरल हो सकती है, थोड़ा ब्रॉडर कंसेप्ट थियरी, और एब्स्ट्रैक्ट हो सकता है। एब्स्ट्रैक्ट मतलब जो कि प्रैक्टिकल नहीं है, एब्स्ट्रैक्ट है, जिसे हम तोल नहीं सकते, नाप नहीं सकते हैं। तो literary criticism is essentially an opinion, जैसा कि मैंने कहा, सपोर्टेड बाय एविडेंस। देखो एविडेंस भी होने चाहिए। अब हम जब ड्रामेटिक पोएजी जब हम पढ़ते हैं, एसे ऑन ड्रामेटिक पोएजी ड्राइडन का, तो उसमें भी कुछ ना कुछ एविडेंस दे रहे हैं कि नहीं इंग्लिश Drama बेटर है। क्यों बेटर है? क्योंकि फ्रेंच Drama में ये दिक्कत है, क्योंकि एंशिएंट Drama में ये दिक्कत है, इंग्लिश Drama में ये दिक्कत है, और इसमें ये खूबी है, ये दिक्कत है। तो हमें एविडेंस भी देने पड़ेंगे, है ना, उसके थीम से, उसके स्टाइल से, उसके सेटिंग से रिलेटेड, या फिर हिस्टोरिकल और पॉलिटिकल कंटेक्स्ट से रिलेटेड। तो ये होता है हमारा Literary Criticism, ठीक है। मैं उम्मीद करता हूं आप ये समझ चुके होंगे। चलो अब हम आगे बढ़ते हैं। चलो जी, Plato बाबा। Plato बाबा हमारे लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ज्यादा। जो English Literature का स्टूडेंट अगर उसने Plato और Aristotle को डिटेल में नहीं पढ़ा तो क्या ही पढ़ा, है ना। तो आज मैं बहुत डिटेल में लेकर आया हूं, बहुत डिटेल में मैंने खुद भी पढ़ाई की है, हालाँकि उसका तो मैं ट्वेंटी परसेंट भी आपके लिए लेकर नहीं आया हूं, मतलब कि क्रक्स लेकर आया हूं, बहुत डिटेल स्टडी थी इसकी। तो ये पैदा हुआ था 428 सरका में। जो ये सी ए है इसे कहते हैं सरका। सरका का मतलब होता है अराउंड, ठीक है, उसे सरका कहते हैं। और बीसी होता है बिफोर क्राइस्ट, क्राइस्ट के जन्म से पहले। तो ये 428 सरका में पैदा हुआ लगभग और 347 बीसी में मर गया। अब ये एक ग्रीक फिलोसोफर था, बॉर्न इन एथेंस। एथेंस एक बहुत ही फेमस जगह है Drama के लिए, ठीक है। तो वहाँ पे भी क्या होता था, कई कंपटीशंस होते थे Drama के। तो उन कंपटीशंस में क्या होता था कि कोई जज करता था उसे। तो कहीं ना कहीं आप कह सकते हो कि जो जज करने का जो सिलसिला है ये वहाँ से चल के आया है, ठीक है। During the classical period in ancient ancient Greece में ये Plato पैदा हुआ था। He founded the Platonic school of thought, ठीक है, प्लेटोनिक स्कूल ऑफ थॉट का फाउंडर है, ये तो नाम से ही लग रहा है। Plato was an innovator of the written dialogue and dialectic forms, ये इंपॉर्टेंट है। डायलेक्टिक फॉर्म्स को इसने इनोवेट किया। डायलेक्टिक का सिंपल सा मतलब है डायलॉग, डायलॉग्स। अब आप देखोगे कि इसका जो रिपब्लिक वर्क है उसमें इसने लोगों को यूज किया है डायलॉग्स, जो आपस में वो बातचीत कर रहे हैं उसी पर इसने बुक लिखी है। Socrates इसका मेन कैरेक्टर है, Socrates इसका गुरु था, है ना, Socrates, ठीक है, Plato का गुरु था। और Plato किसका गुरु था? Aristotle का। वो अलग बात है कि Aristotle जो है थोड़ा सा अपोजिट में चला गया था अपने गुरु के, ठीक है। तो वो Aristotle को भी हम इसके बाद डिटेल में पढ़ेंगे। ये दोनों लोग तो किंग है, किंग, जाने माने लिटरेचर में, और भी कई फील्ड में है, ऐसा नहीं है, लेकिन हमारे लिए जो इनकी चीज इंपॉर्टेंट है वो लेकर आऊँगा। तो डायलेक्टिक फॉर्म क्या होता है? डायलेक्टिक होता है, also known as dialectical method, is a discourse डिस्कोर्स भी डायलॉग से रिलेटेड है, फूको का भी कंसेप्ट है, उसकी वीडियो में मैंने समझाया। बिटवीन टू और मोर पीपल, जब दो या दो से अधिक लोगों के बीच में कोई डिस्कोर्स चल रहा है, डायलॉग चल रहा है, holding different points of view, जिसमें उनके डिफरेंट पॉइंट्स ऑफ व्यू है किसी सब्जेक्ट को लेके, but wishing to establish the truth, पर वो उनका मेन गोल क्या है कि ट्रुथ को एस्टेब्लिश करना है थ्रू रीजन्ड आर्ग्यूमेंट्स। रीजन होना चाहिए उसमें, ऐसे नहीं कि बेतुकी आर्ग्यूमेंट कर रहे हो आप, जैसे कि आजकल न्यूज चैनल्स पे होता है, बेतुकी आर्ग्यूमेंट चल रही होती है, लड़ रहे होते हैं, इससे अच्छा तो उन्हें मैदान में भेज दो लड़ने के लिए, वो और भी अच्छा है। खैर आगे चलते हैं। Plato देख लिया, इसकी शक्ल देख ली, बहुत अद्भुत आदमी था। थोड़ी सी बुक्स की बात कर लेते हैं। रिपब्लिक सबको पता है, इसका ईयर मैं आगे बताऊंगा। सिंपोजियम भी इसकी एक बुक है, क्रिटो भी एक बुक है, फेड्रस भी एक बुक है। तो फेड्रस में इसने सोक्रेटिस के डेथ के बारे में कुछ बात की है। सोक्रेटिस की डेथ कैसे हुई, वो बहुत ही होशियार आदमी था उस वक्त, लेकिन वही कहते हैं ना कि जो जितना होशियार होता है उस वक्त जो जमाना होता है वो उसे एक्सेप्ट नहीं कर पाता, तो इसे मरवा दिया गया था, ठीक है। तो उसके बारे में फेड्रस में बात की है। ईयर हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, इसके ईयर्स नहीं पूछे जाएंगे, है ना। तो ये बुक्स थोड़ी सी याद रख लेना, वैसे तो कई बुक्स है इसकी, पर मुझे लगा कि इतनी काफी है, बाकी देख लेना और भी गूगल पे। चलो जी, अब इसका बहुत ही जो फेमस है इसका एक कंसेप्ट, वो है theory of the forms. Formalism देखो, है ना। अब आप देखना धीरे धीरे कि कैसे ये बाप है हर एक चीज का, बहुत सारी थियरीज इसकी आइडियाज से निकल कर आई है, वो अभी हमें पता लगेगा धीरे धीरे क्या है। His most famous contribution is the theory of forms known by pure reason. ठीक है, मैंने कोशिश की है कि जो बीच में टर्म्स आ रही है उनको मैं एक्सप्लेन करता चला जाऊं। तो समटाइम्स कॉल्ड प्योर रीजन क्या है, ठीक है, प्योर रीजन है, समटाइम्स कॉल्ड थियोरेटिकल रीजन भी इसे कहा जाता है, और pure reason is a theoretical thought, है ना। प्योर रीजन का मतलब है ऐसा रीजन जो थियोरेटिकल हो, प्रैक्टिकल ना हो, ठीक है, as oppose to practical thought. कोई ऐसा रीजन जो थियोरेटिकल हो उसे प्योर रीजन भी कहा गया है, और आपका थियरी ऑफ फॉर्म्स भी कहा है, या फिर थियोरेटिकल रीजन भी कहा है, ठीक है। तो ये Plato का है, याद रखना। The distinction between the two goes at least as far back as the ancient Greece and ancient Greek philosophers such as, अब Plato और अरिस्टोटल की आइडियाज की जो लड़ाई थी वो यही थी। Plato का था ये थियोरेटिकल थॉट और अरिस्टोटल का था प्रैक्टिकल थॉट, ये वाला, ठीक है। तो इन्हीं मुद्दों की लड़ाई थी इनके बीच में, क्योंकि Plato था एक आइडियलिस्ट, ठीक है, और अरिस्टोटल थोड़ा सा उसके अगेंस्ट था, थोड़ा क्या काफी। जब हम उसकी बुक पढ़ेंगे अरिस्टोटल की तो आपको पता लग जाएगा, पोएटिक्स पढ़ेंगे जब। द थियरी ऑफ फॉर्म्स और थियरी ऑफ आइडियाज भी इसे कहा गया है। थियरी ऑफ आइडियाज ऑब्वियसली जो चीज थियोरेटिकल है वो आइडियाज से ही रिलेटेड होगी, है ना। Theory of ideas is a philosophical theory है, ये एक फिलोसफिकल थियरी कंसेप्ट भी है या फिर वर्ल्ड व्यू है एट्रीब्यूटेड टू Plato. इसका यही है एट्रीब्यूटर, मतलब कि इसका बाप। That the physical world is not as real as true as, अब ये क्या बोलता है कि फिजिकल वर्ल्ड जो है ना वो, वो उतना रियल नहीं है, ना ही वो इतना सच्चा है। कितना, जैसे कि टाइमलेस, एब्सोल्यूट, अनचेंजेबल आइडियाज होते हैं। जैसे कि एब्सोल्यूट आइडियाज है, अनचेंजेबल आइडियाज है, जो हमारा फिजिकल वर्ल्ड है वो उतना रियल नहीं है, वो उतना ट्रू नहीं है, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये आइडियलिस्ट था, आइडियाज पे बिलीव करता था, आइडियाज पे, ठीक है, आइडियाज पे बिलीव करता था ज्यादा। आगे आगे पता चलेगा इसकी सच्चाइयां सारी। According to this theory ideas are the non physical essence of all things. ये कहता है कि आइडिया ही है जो कुछ है, idea are the non physical है, फिजिकल नहीं है ऑब्वियसली, आइडिया एब्स्ट्रैक्ट चीज है, नॉन फिजिकल एसेंस है ऑफ ऑल थिंग, हर चीज का एसेंस है आइडियाज, ठीक है। Of which objects and matter in the physical world are merely imitation, जिसकी इमिटेशन है सारी चीजें फिजिकल वर्ल्ड में जो भी चीजें हम देखते हैं वो किसकी नकल है, कॉपी, कॉपी है किसकी, आइडियाज की, ठीक है। ये कहना चाहता है थियरी ऑफ फॉर्म्स में Plato. Plato speaks of these entities only through the characters. देखो कैरेक्टर मैंने कहा था सोक्रेटिस को यूज किया है इसने, रिपब्लिक का मेन कैरेक्टर है। ऑफ his dialogue, dialogues हो रहे हैं दोस्तों के बीच में, who sometimes suggest that these forms are the only objects of study that can provide knowledge. ऐसा लगता है कि यही फॉर्म्स है ऑब्जेक्ट ऑफ स्टडी की जो कि सिर्फ, जो कि नॉलेज प्रोवाइड कर सकती है, सिर्फ फॉर्म्स ही है वो, ठीक है, मतलब फॉर्म्स, आइडियाज, ठीक है, थियोरेटिकल थॉट, प्योर रीजन, ये है जी थियरी ऑफ फॉर्म्स। चलो आगे चलते हैं। अब आती है हमारी most famous theory of mimesis, लगभग सिमिलर है, लेकिन Mimesis जो है ना, इमिटेशन और Mimesis, ये पहली बार Plato ने ही यूज किया है। Mimesis का जो कंसेप्ट है ये पहली बार Plato was the first to talk about imitation and mimesis, right? So according to Plato's theory of mimesis, उसके बाद, uh, Aristotle ने इसको डिफेंड भी किया है आगे जाके। According to Plato's theory of mimesis, imitation, the art deals with illusion. ये क्या कहता है कि जो इमिटेशन के बारे में, कि जो आर्ट है ना, आर्ट वो डील करता है किससे, इल्यूजन से, मतलब कि उसमें रियलिटी नहीं है। And they are imitation of an imitation, कि वो इमिटेशन है, मतलब एक नकल की भी नकल है, ठीक है। Thus they are twice removed from reality, ठीक है। अब ये ट्वाइस रिमूव कैसे है रियलिटी से, वो मैं अभी डिटेल में समझाऊँगा, थोड़ा सा इसको और पढ़ लेते हैं। According to Plato all artistic creation is a form of imitation. ये कहता है, चलो पहले समझा ही देता हूं आपको कि ट्वाइस रिमूव फ्रॉम रियलिटी कैसे है। मान लो ये एक पेड़ है, ठीक है, ये यहां घास लग गया और इसमें तना बन गया, ठीक है। मान लो ये एक पेड़ है, तो सबसे पहले इसकी जो इमेज है वो किसके माइंड में आई, वो किसके माइंड में आई, गॉड के माइंड में, यानी कि क्रिएटर हम कह सकते हैं उसे, ठीक है।
ठीक है, गॉड के माइंड में सबसे पहले आया, चाहे वो ट्री है या फिर कुछ भी चीज है, चेयर है, पेन है, कुछ भी है। उसके बाद क्या हुआ कि मान लो एक पेंटर है, एक आर्टिस्ट है, ठीक है, ये हमारा आर्टिस्ट है, ठीक है, आर्टिस्ट के बाल ऐसे होते हैं, थोड़े ना खज्जल रहते हैं बेचारे। एक पोइट भी एक आर्टिस्ट ही होता है, एक सिंगर भी एक आर्टिस्ट होता है, तो उनके ज्यादातर बाल ऐसे ही होते हैं और स्लिम जैसे होते हैं बेचारे, बाजू में भी होती है इनकी। <laughs> चलो, मैंने बना दिया एक आर्टिस्ट, ठीक है, यानी कि एक पेंटर, पेंटर वाला आर्टिस्ट, ठीक है, आर्टिस्ट तो वैसे सभी है। अब इसने क्या किया कि पहले गॉड के दिमाग में ये इमेज आई, फिर उसके बाद ये इमेज आर्टिस्ट के माइंड में आई। या फिर यहाँ पे आप एक कारपेंटर भी ले सकते हैं जो कि एक चेयर बना रहा है, ठीक है, चेयर की मैं बनाऊँगा नहीं पिक्चर, आपको पता है, जो कि एक चेयर बना रहा है। तो सबसे पहले गॉड के दिमाग में वो इमेज आई थी, उसके बाद वो चीज उसने क्रिएट की, उसके बाद उस आर्टिस्ट के दिमाग में वो चीज आई, तो ये हो गई पहली स्टेज, ये हो गई दूसरी स्टेज, ठीक है। उसके बाद ये राइटर ने क्या किया कि एक ऐसा इसने एक चीज ली और इस पे पेड़ को ड्रॉ कर दिया, ठीक है। अब ये जो चीज है ये है जो हम तक पहुँच रही है, मतलब कि ये तीसरी स्टेज है, ठीक है, थर्ड स्टेज, समझ गए। अब ये जो थर्ड स्टेज है, अब मैंने पता नहीं अपने सिर के ऊपर ना लिख दिया हुआ है, ये जो थर्ड स्टेज है इसमें हमें चीजें मिल रही हैं। तो ये क्या कहता है कि ये जो है ना, ये वाली चीज, ये एक इमिटेशन है इमिटेशन की, क्योंकि ये जो ये सेकंड स्टेज है ये भी तो एक इमिटेशन थी, किसकी? गॉड की। गॉड का जो आइडिया था उस आइडिया को इमिटेट किया आर्टिस्ट ने, और वो जो इमिटेशन ऑफ इमिटेशन है वो हमें परोसी जा रही है, किसके द्वारा? आर्टिस्ट के द्वारा, ठीक है, चाहे वो पोएट है, चाहे वो आर्टिस्ट है, या फिर कोई भी आर्टिस्ट है, ठीक है। तो उसे इसने कहा है, थियरी ऑफ Mimesis इसकी ये है, उसने इसे कहा है Twice removed from reality. तो अकॉर्डिंग टू Plato ये हम पढ़ चुके हैं, all artistic creation is a form of imitation, जो मैंने बताया, that which really exist in world of ideas में ही एग्जिस्ट करती है ये सारी चीजें, ठीक है। Is a type created by God, the concrete things man perceives, perceive, ठीक है, फिनोमिनोलॉजी का कंसेप्ट जो हम परसीव करते हैं, The concrete th- things man perceives in his existence are shadowy representation of this ideal type. जो ये आइडियल चीज है जो भगवान के दिमाग में थी उसी की रिप्रेजेंटेशन है, एक परछाई है जो कुछ हम परसीव कर रहे हैं, जो हमें मिल रहा है, जो कंक्रीट चीजें हैं, प्रैक्टिकल चीजें हैं हमारी डेली लाइफ में, जो हम उनको परसीव कर रहे हैं, वो सिर्फ एक परछाई है, रिप्रेजेंटेशन है किसकी? आइडियल टाइप की, ठीक है। चलो जी, प्लेटोनिक लव बहुत इंटरेस्टिंग चीज, ठीक है। प्लेटोनिक लव होता है स्पिरिचुअल लव। आपने वन साइड लव किया है कभी? हम्म, किया होगा, बिल्कुल किया होगा। लड़कों ने ज्यादा किया होगा। <laughs> लड़के तो देख के ही पागल हो जाते। एक बार लड़की देखी, बस यही है मेरा प्यार, यही है सब कुछ, इसके बिना तो कुछ भी नहीं है जीवन में। हाँ, लड़कियों को भी होता है, ऐसी बात नहीं है, पर लड़कियां बताती नहीं है। खैर, प्लेटोनिक लव, अब प्लेटोनिक लव क्या है? स्पिरिचुअल लव है जिसमें आपको फिजिकल कुछ नहीं करना है। कई बार प्यार जो होता है ना, प्योर फॉर्म ऑफ लव, जैसे राधा कृष्ण का था, वो भी एक प्लेटोनिक लव था, ठीक है। तो जो Plato की एक परिभाषा है लव की, वो है, उसे हमने प्लेटोनिक लव कहा। It is a type of love in which sexual desire और रोमांटिक फीचर्स आर नॉन एग्जिस्टेंट। इसमें आपकी कोई सेक्सुअल डिजायर नहीं है, आपका ये कि बस यार उसके साथ वक्त व्यतीत करना है, उसके साथ वक्त बिताना है, है ना, यही होता है ना प्यार। खैर, सबकी परिभाषाएं अब अपनी है प्यार की, जरूरी नहीं यही होता है। हर एक चीज प्यार का पार्ट है, चाहे वो फिजिकल लव हो या स्पिरिचुअल लव हो, it's a part of love, ठीक है। डिपेंड करता है कि आपको कौन सी चीज ज्यादा पसंद है। तो it is a type of love in which sexual desire और रोमांटिक फीचर्स आर नॉन एग्जिस्टेंस और हैज बीन सप्रेस्ड, या फिर वो दबाए जा रहे हैं, और सब्लिमेटेड। सब्लिमेटेड का मतलब है कि उसको प्यूरिफाई कर दिया है, प्यूरिफाई कर दिया आपने अपने गंदे विचार, ठीक है। But it means more than just friends. लड़कियां बोलती है ना जस्ट फ्रेंड्स, फ्रेंड जोन करती है, लेकिन मोर देन जस्ट फ्रेंड्स जहां है, मतलब कि आप है तो फ्रेंड, उससे आप कुछ नहीं चाहते, कोई आपकी सेक्सुअल डिजायर नहीं है, कोई रोमांटिक डिजायर नहीं है, लेकिन फ्रेंड से भी आप ज्यादा मानते हैं उसे, आपका क्रश है, वो प्यार है आपका सो कॉल्ड, ठीक है। तो उसे कहा है प्लेटोनिक लव। अब अगर हम जॉन डन की बात करें ना, जॉन डन, तो उसने एक पोम लिखी है एक्स्टसी, कुछ ऐसी स्पेलिंग है ना, एक्स्टसी की स्पेलिंग में डाउट है मुझे, देख लेना, आपने पढ़ी होगी। तो उसमें एक्स्टसी भी है और एक फ्ली भी है, है ना। तो फ्ली में वो क्या, क्या कहता है कि भाई एक मक्खी है, मान लो ये मक्खी है, अभी पता नहीं मैंने क्या बना दिया है, ये मक्खी है ना जो, या फिर जो कुछ भी इंसेक्ट है, इसने पहले मुझे खाया फिर तुझे खाया, ये बंदा ये बंदी, ठीक है भाई, पहले मुझे खाया फिर तुझे खाया। अब ये मेरा खून भी इसकी रगों में दौड़ रहा है, तेरा खून भी इसकी रगों में दौड़ रहा है, अब हमारा खून यहां पे यूनाइट हो गया है, तो चल हम भी कहीं जाके यूनाइट हो जाएं, चलो डिस्को में खाएं खाएं, है ना, हम भी कहीं यूनाइट हो जाएं। तो उसका मतलब है कि चल हम भी थोड़ा फिजिकल लव कर लें। प्लेटोनिक लव की भी वो बात करता है कि Platonic love is also important, but physical love is also necessary. John Donne तो था ही बंदा खतरनाक, for God sake hold your tongue and let me love और चाइड my palsy और माय गॉड, भगवान की खातिर मुझे अकेला छोड़ दो, मुझे प्यार करने दो, अपने महबूबा की बाहों में मुझे रहने दो, बस मजा लेने दो। तो ये हो गया प्लेटोनिक लव। आगे आ गया this is opposite to romantic love, obviously ये हमारा रोमियो है, बोलते हैं ना बड़ा रोमियो बना फिरता है, है ना। ये क्या करता था, खिड़की में आता था जूलियट की, ये देखो रस्सी है यहाँ, मुझे लग रहा है कि रोमियो ही है ये, तो यहाँ पे ये कहती थी Romeo Romeo wherefore art thou Romeo, है ना, इस टाइप की चीजें। तो ये है हमारा रोमांटिक लव, ठीक है। ये थोड़ा सा इंटरेस्ट क्रिएट करने के लिए मैंने बीच में डाला है। तो प्लेटोनिक लव जो है वो रोमांटिक लव का अपोजिट है। चलो आगे चलते हैं। अब हम बात करेंगे रिपब्लिक, जो कि बुक है 375 बीसी में आई है। किसकी है, ये क्या लिख दिया यार, मैं कई बार ना ओवर एक्साइटेड हो जाता हूं। लो Plato. अब it is a Socratic dialogue, क्योंकि इसमें सोक्रेटिस है, एक करेक्टर है, authored by Plato concerning justice. Starting की कुछ बुक्स में इसमें Justice की बात होगी, ठीक है। The order and character of just city state, कि एक जस्ट सिटी स्टेट मतलब कि एक शहर या फिर एक स्टेट हमने बसाना है, एक जस्ट हो जिसमें Justice हो, उसके लिए हम क्या-क्या कर सकते हैं, ये सारी चीजें इसमें डिस्कस हुई है। एंड द जस्ट मैन, और एक जस्ट मैन, एक ईमानदार आदमी की क्या परिभाषा होती है, वो भी इसमें है। It is Plato's best known work and one of the world's most influential works of philosophy and political theory, both intellectually and historically, ठीक है। अब हम बुक वाइज बुक, इसमें टोटल 10 बुक्स है, ठीक है, 10 बुक्स है टोटल। ये भी एक क्वेश्चन बन सकता है UGC NET में, ठीक है। उसके बाद हम थोड़ा-थोड़ा करके डिटेल में इसकी बुक्स को पढ़ते हैं। चलो, बुक 1, वाइल विजिटिंग दी, ये कुछ दोस्त थे पायरियस, ग्लूकॉन, पॉलीमार्कस और आपका थेरेसमैकस, जो भी इसकी प्रोनाउंसिएशन होगी, थ्रेसिमाकस जो भी है, ये चार लोग हैं इसमें। हो सकता है कहीं ऑप्शन में ही आ जाए ना, तो इसलिए मैंने डाले हैं। याद होता है तो कर लेना, नहीं होता तो समझ लेना। While visiting the Piraeus with Glaucon, थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है मान लिए। पॉलीमार्कस टेल्स सोक्रेटिस, ये तो है ही कैरेक्टर इसमें main character, to join him for a romp. अब रॉम्प होता है जब आप जॉय के लिए कोई बातचीत करना चाह रहे हैं, उसे रॉम्प कहते हैं। अब ये कहते हैं कि आ जाए थोड़ी गप्पे मारते हैं। Socrates asks them what is justice. अब सोक्रेटिस ने सीधा ही क्वेश्चन कर दिया। सोक्रेटिस क्वेश्चन भी एक बड़े अजीब तरीके से करता था, वो क्वेश्चन ऐसे पूछता था जिसका आंसर उसको पहले ही पता होता था, ठीक है, लेकिन फिर भी वो क्वेश्चन पूछता था। सोक्रेटिस, जैसे हम कहते हैं ना कि यार ये बहुत गंदा आदमी है ना, हम ये क्वेश्चन पूछ रहे हैं कि यार ये बहुत गंदा आदमी है ना, लेकिन साथ में हम, हम उसमें आंसर भी दे रहे हैं कि ये गंदा है, तू मान इस बात को, अब तुझे हाँ या ना तो करना पड़ेगा, है ना। तो ज्यादातर टाइम वो इंसान हाँ ही करेगा, आपने क्वेश्चन ही ऐसा पूछा है, तो वो सोक्रेटिस टाइप के क्वेश्चन होते हैं ये। तो इसने पूछा भाई Justice क्या है। अब पॉलीमार्कस क्या बोलता है कि the art which gives good to friends and evil to enemies, एक ऐसा आर्ट जो फ्रेंड्स को अच्छा देता है और जो इविल हो, जो दुश्मन होते हैं उनको बुरी चीज देता है, वो Justice है, ठीक है। फिर थ्रेसिमैकस क्या कहता है, proclaims justice is nothing else than the interest of the stronger, कि भाई Justice कुछ नहीं है एक स्ट्रॉन्ग आदमी के इंटरेस्ट के अलावा। एक स्ट्रॉन्ग आदमी जो भी चाहता है वो करता है और जो वो करता है वही Justice है, ठीक है। Socrates overturns their definitions and says it is to one's advantage to be just and dis. अब Socrates क्या बोलता है कि भाई किसी आदमी की एडवांटेज है तो वो Justice है, किसी कोई आदमी अब डिसएडवांटेज अपनी कोई दर्शा रहा है तो वो अनजस्ट है, ठीक है। अब मैंने कोई अपना कहीं अपना फायदा देखा वही Justice है, नुकसान देखा तो वो इनजस्टिस हो गया। ये इसने बोला कि ये होता है। तो पहली बुक तो जो है वो खत्म हो जाती है अपोरिया पे, अपोरिया, ठीक है, टू बी और not to be, to be और not to be, not to be. Aporia एक ऐसी सिचुएशन होती है जब आपको पता ही नहीं होता है कि अब करना क्या है, आगे कुआँ पीछे खाई, आगे जाए या पीछे जाए, अपोरिया फंस गए, टू बी और not to be. Hamlet बोलता है टू बी और not to be, करे या ना करे, रहे या ना रहे, क्या करे, परेशान हो गए, ठीक है। तो ऐसी सिचुएशन पे खत्म हो जाता है Justice के बारे में। बुक टू, थोड़ा थोड़ा मैंने ना क्रक्स लेके ही आया हूं आपके लिए मैं। तो ग्लूकॉन क्या करता है, एक कहानी सुनाता है गाइगेस, जो भी इसकी प्रोनाउंसिएशन होगी, गाइगेस बहुत पुराने वर्ड्स है ना। एक इंसान है, हो सकता है पूछा जाए है ना कि Republic में जो है ग्लूकॉन किसकी स्टोरी सुनाता है, ऑप्शन में तीन चार लोग हैं, वहां गाइगस भी है। विद अब वो क्या करता है कि गाइगस जो है उसके पास एक रिंग है, अंगूठी है, that turns जो उसे इनविजिबल बना देती है, जिससे कि वो अचीव करता है और फायदे उठाता है इनजस्टिसेस करके, ठीक है। तो इसकी कहानी सुनाई है बुक टू में, यहाँ Justice की चर्चा चली है अभी बुक टू में, ठीक है। बुक थ्री आती है Socrates and his companions Adeimantus, ये इसका कंपेनियन, एंड ग्लूकॉन, ग्लूकॉन बार बार आ रहा है, इसका नाम तो याद रख ही लेना। कंक्लूड देयर डिस्कशन का, अब ये Education की भी इसमें बहुत सारी बातें हुई है, इस बुक में Education की बात हुई है कि किस तरह का Education हमारा सिस्टम होना चाहिए और किसको कैसी Education देनी चाहिए, लड़कियों को भी पढ़ाना चाहिए, लड़कों को भी पढ़ाना चाहिए, और उनको स्पोर्ट्स एक्टिविटीज भी करवानी चाहिए, जिम्नेजियम वगैरह, कुछ ऐसा वर्ड था कि ऐसी कसरत वगैरह भी उनके लिए जरूरी है। वही सारी चीजें जो आज के जमाने में भी एप्लीकेबल है, है ना। तो वो अपनी डिस्कशन को कंक्लूड करते हैं Education पे, ठीक है। तो Socrates breaks the education system into दो भागों में बांटता है। They suggest that guardians जो है ना, गार्डियंस बच्चों के, should be educated in these four cardinal. अब ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इन चार वर्चूज में हमारे गार्डियंस जो है वो एजुकेटेड होने चाहिए। पहला है विजडम, दूसरा है करेज, तीसरा है Justice, चौथा है टेम्परेंस। विजडम आपको पता है, करेज हिम्मत, Justice न्याय, टेम्परेंस होता है सेल्फ कंट्रोल। जब आप अपनी इंद्रियों को वश में रखते हो कि नहीं ये नहीं करना है, पढ़ते फोन नहीं चलाना है तो नहीं चलाना है, वो है टेम्परेंस, ठीक है। तो ये चार चीजें याद रख लेना, ठीक है। कौन सी चार चीजें बात की, कार्डिनल वर्च्यू इसको कहा है, ठीक है, किसके लिए, गार्डियंस में ये चीजें होनी चाहिए।
तभी वो एजुकेटेड माने जाएँगे, है ना। लिटरेट और एजुकेटेड में यही तो फर्क है। लिटरेट तो कोई भी हो सकता है, मैं पीएचडी कर रहा हूं, मैं बड़ा लिटरेट हूं, बड़ा पढ़ा लिखा हूं, है ना। अगर मुझे किसी से बात करने की तमीज नहीं है, इंसानियत नहीं है, तो I am not educated, I am just literate, ठीक है। मैं सिर्फ पढ़ा लिखा हूं, एजुकेटेड नहीं हूं। तो Socrates asserts that both male and female guardians be given. देखो यहां पर राइट्स की बात हो रही है, आ रहा है ना यहां पर फेमिनिज्म, देखो कितने आइडियाज निकले यहां से, ठीक है भाई। मेल भी होने चाहिए एजुकेटेड और फीमेल भी। अब देखो आज के जमाने में भी कितनी ज्यादा डिस्क्रिमिनेशन है बहुत सारे इलाकों में, इन हरियाणा जो है या फिर कोई और स्टेट ले ले इंडिया में या फिर बाहर की कंट्रीज में, मैं स्पेसिफिकली टारगेट नहीं करना चाहता हूं किसी स्टेट को, लेकिन मैं सिर्फ व्यथा बता रहा हूं कि आज भी कई जगह ऐसा माना जाता है कि लड़कियों को पढ़ाना नहीं चाहिए, कम पढ़ाते हैं लोग, जल्दी से उनकी शादी करवा देते हैं, ठीक है। और ये कितने हजारों सैकड़ों सालों पहले की बात है जब ये, ये बात कर रहा है कि सबको एजुकेशन मिलनी चाहिए बराबर, ताकि सारी पत्नियां और बच्चे शेयर कर सके, that they be prohibited from owning private property. Socrates, दोबारा पढ़ते हैं इसको। Socrates asserts that both male and female guardians be given the same education, that all wives and children be shared and they be, uh, they be prohibited from owning private property, ताकि वो प्रोहिबिट ना हो सके प्राइवेट प्रॉपर्टी को ओन करने से, ठीक है। चलो बुक चार में चलते हैं। Socrates and his companions conclude their discussion concerning the lifestyle of, थोड़ा सा गार्डियंस के लाइफस्टाइल के बारे में बात करते हैं। कंक्लूड करते हैं their initial assessment of city as a whole. उन्होंने ये सोचा कि यार चलो एक ऐसी सिटी के बारे में हम इमेजिन करते हैं जिसमें हर एक चीज जस्ट होगी, मतलब कि हर एक चीज सही तरीके से होगी और लोग सब खुश रहेंगे। अब उस सिटी में, उस स्टेट में क्या-क्या होना चाहिए, क्या-क्या नहीं होना चाहिए, उसी बारे में ये बात कर रहे हैं, ठीक है, रिपब्लिक में। तो Socrates assumes each person will be happy engaging in the occupation that suits them, कि भाई इंसान तभी खुश रह सकता है जब वो ऐसा ऑक्यूपेशन करे जिस जो उसे सूट करे, जिसमें उसका इंटरेस्ट हो। If the city as a whole is happy then individuals are happy. अगर पूरी सिटी हमारी हैप्पी है जो हमने इमेजिन कर रखी है, तो इसका मतलब है सारे लोग, हर एक इंडिविजुअल हैप्पी है। तो Socrates creates an analogy between the parts of the city and the soul. अब सिटी और सोल की जो एनालॉजी, ये भी याद रख लेना, Plato ने दी है। अब इसमें क्या बोलता है, he argues that psychological conflict points to a divided soul, कि जब हमारे साइकोलॉजिकल कंफ्लिक्ट्स होते हैं ना, तो वो है, उसका मतलब है कि हमारी सोल जो है डिवाइडेड है, वो उसमें कोई कोहेरेंसी नहीं है। Since a completely unified soul, जो एक यूनिफाइड होती सोल होती है, could not behave in opposite ways, वो कभी भी विपरीत दिशा में काम नहीं कर सकती टुवर्ड्स किसी एक सेम, अ, चीज के बारे में, एक किसी एक तय वक्त में, इन द सेम रिस्पेक्ट, मतलब कि सेम तरीके से। यहां लग गया फुल स्टॉप, ठीक है। तो सिटी और सोल की बात की है कि सोल जो है वो यूनिफाइड होनी चाहिए रादर देन डिवाइडेड। बुक पांच, Both male and female guardians ought to receive the same education, feminism, इसमें ये ये बात हो रही है ना। Human reproduction ought to be regulated by this, ये थोड़ा सा मुझे ना डिस्टोपियन लग रहा है। देखो डिस्टोपिया आ गया यहाँ पर, जहाँ पे चीजें सही ना हो, है ना, सब तहस नहस हो। जैसे कि हम दी हैंडमेड्स टेल की बात करते हैं, ठीक है, एटवुड, एटवुड ने जो लिखा है 1985 में, है ना, 1985 में ही है शायद, जहाँ तक मुझे याद है। तो उसमें क्या डिस्टोपियन वर्ल्ड है, women have to copulate with the master, और वो क्या करता है, उसकी जो पुरानी पत्नी है वो भी साथ है, and the girl is sitting in the lap of that woman, and that guy, that husband is having a sexual intercourse with that girl जो कि गोदी में बिठाई है किसकी, अपनी पत्नी के, दैट पत्नी जो कि बच्चों को कंसीव नहीं कर पा रही है, और बाद में जो वो बच्चे हैं जो हैंडमेड से लिए जाते हैं वो पेट्राक्स रखते हैं, और इनका काम कुछ नहीं है, सिर्फ बच्चे पैदा करने का काम है, ठीक है, तो डिस्टोपिया है। तो अब यहाँ पे ये भी कुछ लगभग सेम बात कर रहा है, ये बोल रहा है कि ह्यूमन रिप्रोडक्शन जो है वो रेगुलेट करे स्टेट, मतलब कि जो आपने बच्चे पैदा करने हैं, नहीं करने हैं, कितने करने हैं, उस पर आपका कोई कंट्रोल नहीं है, वो सारा स्टेट के पास कंट्रोल होना चाहिए। एंड ऑल ऑफस्प्रिंग, जो भी बच्चे हैं उनको वो इग्नोरेंट होने चाहिए कि आपका बायोलॉजिकल माँ बाप है कौन। जैसे कि इस हैंडमेड से बच्चा हुआ, इसको तो यही लगेगा मैं अपनी माँ से हुआ हूँ जिसके पास वो रह रहा है, हैंडमेड का काम तो सिर्फ बच्चे पैदा करने का है। तो उसी तरीके से कहता है कि बच्चों को पता नहीं होना चाहिए कि उनके माँ बाप है, मतलब they should not be concern about that, है ना। तो ये बात मुझे थोड़ी सी अटपटी लगी Plato के बारे में, पर खैर बोली है तो बतानी पड़ेगी। Such a city and its corresponding philosopher king could actually come to be in real world. हाँ, अभी Philosopher King का जो कंसेप्ट आया ना, ये कहता है कि जो एक जस्ट स्टेट होगा, हमारी जो इमेजिन जो सिटी है उसको कंट्रोल कर सकता है Philosopher King. अब वो Philosopher King कौन है, ये तो वही बात होगी ना, मैं एक टीचर हूं, मैं बोलूँगा भाई टीचर ही सब कुछ है, बाकी सब बेवकूफ है। तो Philosopher King क्या कहता है कि इज अ हाइपोथेटिकल, सोचा सम, मतलब ऐसे अज्यूम किया हुआ रूलर है जिसमें पॉलिटिकल स्किल के साथ साथ फिलोसॉफिकल नॉलेज भी हो। ये कहता है कि only that person who has philosophical knowledge, only that person can rule the state, ठीक है। तो ये कहता है कि फिलोसफर्स जो है वही लोग जबरदस्त है, उन्हें नॉलेज होती है, वही रूल कर सकते हैं। The concept of city state rule by philosophers is first explored in Plato's Republic, सबसे पहले इसी में आया है। Plato argued that the ideal state, one which ensured the maximum possible happiness for all its citizens, could only be brought into being by ruler. कि भाई एक जो हमारा आइडियल स्टेट है ना, जिसकी हम बात कर रहे हैं तब से लेकर, ये तभी यहाँ पे तभी लोग खुश रह सकते हैं जब यहाँ का जो रूलर होगा उसको एब्सोल्यूट नॉलेज होगी। और नॉलेज किसको होगी? फिलोसफर को, ठीक है, ऑब्टेन थ्रू जो, जो उसने फिलोसफिकल स्टडी करके ऑब्टेन की होगी, ठीक है जी। तो ये Philosopher King का कंसेप्ट Plato का है, याद रखना।
बुक छह, Socrates' argument is that in the ideal city, a true philosopher with understanding of forms, देखो forms, अपने आइडिया कि भाई एक ऐसा फिलोसफर जिसको फॉर्म्स की अंडरस्टैंडिंग हो, मतलब आइडियाज पे जो बिलीव करे वही फैसिलिटेट कर सकता है एक हारमोनियस, मतलब कि जो एक पर्टिकुलर हारमोनी जिसमें यूनिटी हो, cooperation of all citizen of the city, वही हार्मनी एस्टेब्लिश कर सकता है। The governance of a city state is likened to the command of a ship. Ship of state, अब ये कहता है कि जो गवर्नेंस है ना स्टेट का, वो ऐसा होना चाहिए जैसे कि एक शिप पे जो एक हमारा कैप्टन होता है ना, जो उसको कमांड करता है, उसी तरीके से गवर्नेंस भी होना चाहिए। अब शिप ऑफ स्टेट का जो है ये समझते हैं हम क्या है, एक मेटाफर इसने यूज की है जो कि आर्ग्यू करती है that the only people fit to be captain of the ship are philosopher kings. अब ये बोल रहा है कि शिप पे भी एक फिलोसफर ही फिट हो सकता है, ऐसा फिलोसफर जो कि किंग है, और किंग भी वही हो सकता है जो अच्छा फिलोसफर है, जिसे अच्छी नॉलेज है। So this philosopher king must be intelligent होना चाहिए, रिलायबल होना चाहिए, जिस पे भरोसा किया जा सके, and willing to lead a simple life, जो कि एक सिंपल लाइफ जिए। तो ये कुछ क्वालिटीज इसने Philosopher King की बताई है। तो बुक सिक्स में Philosopher King की बात हुई है, और इसमें एक चीज और आई है, एनालॉजी ऑफ द सन। ये कहता है कि जो सूरज है वो बेस्ट है, मतलब कि ट्रू है वो, सूरज से हमें ज्ञान मिलता है, मतलब कि एक हिसाब से प्रकाश, एनालॉजी ऑफ द सन। चलो जी, बुक सेवन बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है हमारे लिए, बहुत ही फेमस चीज है Allegory of the Cave, आप लोगों ने भी शायद सुनी होगी, है ना, पढ़ा भी होगा इसके बारे में। आज हम इसके बारे में थोड़ा डिटेल में बात करेंगे। कहानी है, मजेदार है, कुछ नहीं है। अब एलेगरी ऑफ केव में क्या कहता है बुक सेवन में जिसकी बात की Plato ने, ये कहता है कि भाई कुछ लोग हैं जंजीर में अटके हुए, जो कि एक गुफा के अंदर है, केव के अंदर है, लेकिन उनके जो फेस है वो केव में दीवार की ओर है, गेट की तरफ नहीं है, ठीक है। अब क्या है कि वहां दरवाजे पे आग जली है, ये वाली, ठीक है। अब इस, ये जो आग जली है, यहाँ पे जो कुछ भी हो रहा है उसकी रिफ्लेक्शन जा रही है सीधी इस वॉल पे, ठीक है, जो वॉल की तरफ इनका फेस है, जो कि लोग इसमें अंदर है, ठीक है। तो अब ये, ये, ये कहना चाहता है कि ये वो बेवकूफ लोग हैं जिनको नॉलेज ही नहीं है, फिलोसफी की नॉलेज नहीं है, जितने भी कंसेप्ट्स है, आइडियलिज्म है, उनकी नॉलेज नहीं है, वो उसी चीज पे विश्वास करते चले जाते हैं जो उन्हें दूसरे परोस के दे रहे हैं। ये वो लोग हैं, ये वाले लोग जो इन्हें इमेजेस दिखा रहे हैं, ये वो लोग हैं जिसे इसने आर्टिस्ट्स कहा है।
जिसमें Poets आते हैं। Poets आर्टिस्ट को तो ये मानता ही नहीं है, तो बोलता है इनको तो निकाल ही दो रिपब्लिक से। ये जो सिटी स्टेट की हम बात कर रहे हैं, यहाँ इनका तो होने का फायदा ही कुछ नहीं है, तो बर्बाद कर रहे हैं, तो गलत चीजें दिखा रहे हैं हमें, डुप्लीकेट चीजें दिखा रहे हैं, Twice removed from reality चीजें दिखा रहे हैं, है ना। तो इस बारे में ये बात कर रहा है। तो यहाँ पे क्या है, तो ये कहता है कि अगर बाई चांस कोई एक दिन बाहर चला जाता है उजाले में, जिसे कि एलिगरी ऑफ द सन, उजाले में जब कोई चला जाता है तो उसे पता लगता है कि यार ये असल में जिंदगी है क्या। तो ये काम कौन कर सकता है, एक फिलोसफर ही कर सकता है। तो ये है हमारा फिलोसफर, ये जो यहाँ धूप में गया है ना, ये, ये फिलोसफर ही ऐसी हिम्मत कर सकता है कि वो जानने की कोशिश करे दैट व्हाट इज ट्रूथ, सच को जानने की कोशिश करे, ना कि परोसे हुए पे विश्वास करे। जैसे कि हम सोशल मीडिया पे आजकल देखते हैं, हम न्यूज चैनल्स पे देखते हैं, हमें, हम उसी पे बिलीव करते हैं जो हमें परोसा जा रहा है, ठीक है। तो ये भी यही कहता है कि ऐसे लोग अंदर बैठकर सिर्फ बेवकूफ बनते हैं और इनमें से कुछ जो फिलोसफर्स होते हैं वो बाहर निकलते हैं, बाहर जाके उन्हें पता लगता है कि सच में ही हम अंधेरे में जी रहे थे। और फिर क्या होता है, ये कहता है कि जब वो बाहर जाता है तो सन की रोशनी में ना एकदम से ब्लाइंड हो जाता है फिलोसफर, ठीक है, क्योंकि इतनी सारी नॉलेज ब्लाइंड हो जाता है। अब कोई भी अगर नॉलेज की बात करता है हमारी सोसाइटी में, सोक्रेटिस या कोई भी है, जीसस क्राइस्ट है, उसको भी लटका दिया था। जब भी कोई ज्ञान की बात करता है तो उसे हम बेवकूफ समझते हैं, मतलब कि उसे हम अंधा समझते हैं। और जब वो अंदर आया तो इन्होंने जब इसे देखा कि अंधा हो गया तो इन्हें लगा यार ये तो बाहर जाके अंधा हो गया, हम भी बाहर जाएँगे नहीं, चाहे हमें कोई खींच के ले जाए हम तब भी नहीं जाएँगे। तो आजकल कई लोग ऐसे हैं जो कि अंदर ही अंदर बैठे हैं, ऐसी परोसी हुई चीजें समझ रहे हैं, खा रहे हैं, उनको पचा रहे हैं और वो बाहर जाना ही नहीं चाहते, ज्ञान की तरफ वो जाना ही नहीं चाहते। जो उन्हें परोसा जा रहा है वही उनके लिए अल्टीमेट ट्रूथ है, ठीक है। और जो इंसान ज्ञान की बात करता है उसे वो बेवकूफ समझते हैं, ठीक है। तो ये है एलिगरी ऑफ द केव, जो कि बुक सेवन में है, ये भी याद रख लेना। क्या पता कहीं किसी एग्जाम में पूछ ही लिया जाए कि एलिगरी ऑफ द केव जो है वो रिपब्लिक की कौन सी बुक में है। जैसे कि ट्रेजेडी पूछा जाता है पोएटिक्स में कौन सी बुक में है, कोई भी कंसेप्ट है, एनाग्नोरिसिस, पेरिपेटिया कौन सी बुक में है, पूछा जा सकता है। तो ऐसी चीजें पूछी जा सकती है। तो एलिगरी ऑफ द केव याद रखना है, ठीक है। बुक एट, हाँ जी, ये फोर रिजीम्स बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। अब ये फोर रिजीम्स की इसने बात की, Socrates discusses four unjust constitutions जो कि जस्ट नहीं है। सबसे पहली चीज है Democracy. Democracy होती है जिसमें आप कह सकते हैं कि प्रॉपर्टी ओनर्स जो है ना, ओनली प्रॉपर्टी ओनर्स में पार्टिसिपेट इन द गवर्नमेंट, जो कि आप कह सकते हैं कि इंडस्ट्रियलिस्ट है, ठीक है, वही लोग जो जिनके पास प्रॉपर्टी है वही गवर्नमेंट में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो जब अमीर लोग जिनके पास असेट्स है वही गवर्नमेंट को चलाएँगे तो वो दूसरों के हितों की क्यों बात करेंगे, वो अपना ही फायदा देखेंगे। अडानी अंबानी ग्रुप है, अगर वो गवर्नमेंट चलाने लग गए हैं तो they will talk business only, है ना, उनको कुछ नहीं लेना देना जनता की प्रॉब्लम से, वो बिजनेस की बात करेंगे। ठीक है, पहला तो है Timocracy, दूसरा है Oligarchy. Oligarchy भी सेम चीज है, जब एक ऐसा पावर स्ट्रक्चर है जिसमें रिच जो है वो रूलिंग क्लास होती है, अमीर लोग जब रूलिंग क्लास बन जाते हैं उसे Oligarchy कहते हैं। मतलब कि Oligarchy का मतलब एक सिंगल रूल जब होता है किसी एक पर्टिकुलर क्लास का। ठीक है, अब तीसरी चीज है Democracy. अब ये ना शुरुआत करता है ये एरिस्टोक्रेसी से। एरिस्टोक्रेसी क्या है? अमीरियत, अमीर लोग। तो ये कहता है कि पहले तो एरिस्टोक्रेसी होगी, फिर उसके बाद धीरे धीरे Timocracy आ जाएगी, क्योंकि अमीर लोग जो है धीरे धीरे उसको अक्वायर करना शुरू कर देंगे गवर्नमेंट को। फिर Oligarchy आ जाएगी, उन्हीं लोगों का रूल होगा, एक सिलेक्टेड लोगों का रूल होगा। फिर क्या होगा कि फिर जो छोटे लोग हैं, छोटे लोग हैं वो रिवोल्ट करना शुरू कर देंगे। ठीक है, रिवोल्ट करना शुरू कर देंगे तो उससे क्या होगा, Democracy आ जाएगी, जैसी इंडिया में आई। ठीक है, जब अंग्रेजों के खिलाफ हमने रिवोल्ट किया तो इंडिया में Democracy आई। फिर क्या होगा कि Democracy में कोई ऐसा इंसान निकल कर आएगा, एक ऐसा इंसान निकल कर आएगा, पता नहीं मैंने क्या बना दिया, जो कि एक डेमागॉग होगा। डेमागॉग, डेमागॉग एक ऐसा लीडर होता है जो जनता का दिल जीत लेता है, उनके इमोशंस के साथ खेल के, उनको बलि का बकरा बना के कहीं ना कहीं ये एहसास दिलाता है कि मैं ही सही हूँ, और वो इतना फेमस लीडर बन जाता है कि लोग उसे ब्लाइंडली फॉलो करना शुरू कर देते हैं। आपको कुछ महसूस हो रहा है आज इंडिया में क्या हो रहा है? मैं बोलूँगा नहीं कुछ, लेकिन ये बात मैं नहीं बोल रहा हूँ, ये जब मैंने Plato में पढ़ी मैं खुद हैरान हो गया कि इतने हजारों सैकड़ों साल पहले जो बात कही गई है वो आज भी देखने को मिलती है। सबसे पहले ऐसा ही होता था, अमीर लोगों का, राजा महाराजाओं का रूल होता था, एरिस्टोक्रेसी, Timocracy, एक राजा का रूल होता था, Oligarchy. फिर धीरे धीरे अंग्रेज आए, उनका रूल था, Oligarchy में इसी में ही आएगा वो। उसके बाद Democracy आई, Democracy के बाद धीरे धीरे आप देखना डेमागॉग्स पैदा हो रहे हैं हमारे इंडिया में। आप अब अज्यूम कर लो जिसको भी आप करना चाहते हो। डेमागॉग के बाद इसने कहा Plato ने कि जब Democracy में कोई डेमागॉग आ जाएगा तो फिर वो टायरेंट बन जाएगा। ये टायरेंट क्या है? Tyrant is an absolute ruler who is unrestrained by law, जिसे लॉ की कोई परवाह नहीं होती, जिस पे लॉ लागू ही नहीं होता, और one who has usurped a legitimate ruler's sovereignty. एक बहुत ही जबरदस्त रूलर की उसने सोवरेनिटी, मतलब कि सौभाग्य उसको मिल चुका है, छीन लिया है उसने एक हिसाब से।
अक्वायर कर लिया है। ऑफन पोर्ट्रेड एज क्रूअल, जो टायरेंट होता है बहुत क्रूअल होता है, वो अपनी पोजीशन को डिफेंड करने करता है, कैसे रिस्टोर करता है, रिप्रेसिव मींस, जबरदस्ती, जैसे कि हिटलर था वो एक टायरेंट था, तो फिर क्या होगा, जो ये डेमागॉग है वो धीरे धीरे एक टायरेंट बन जाएगा, जिससे कि Tyranny आ जाएगी, जो कि टिरेनी पढ़ते हैं इसे, टिरेनी आ जाएगी, जो कि सबसे वर्स्ट फॉर्म है रिजीम की, रूल करने की सबसे वर्स्ट फॉर्म है। ये देखो यहां लिखा है, Socrates argues that a society will decay and pass through each government in succession, eventually becoming a tyranny, the most unjust regime of all. Question आ जाए कहीं कि सबसे अनजस्ट रिजीम Plato ने किसको कहा है, तो आंसर होगा टिरेनी। ठीक है, थोड़ा सा रिजीम्स की ये बात करता, मैंने आपको बता दिया कैसे कैसे एक दिन इंडिया में भी बहुत जल्दी टिरेनी आने वाली है, आप भी देखना अगर हम लोग जिंदा रहे तो। खैर आगे चलते हैं। Book 9, Having discussed the tyrannical constitution of a city, Socrates wishes to discuss the tyrannical constitution of psyche. थोड़ा साइकी के बारे में बात की इसने। This is all intended to answer Thrasymachus first argument, जो उसकी आर्ग्यूमेंट थी उसको आंसर किया इसने, that the life of the unjust man, here understood as true tyrant. Unjust man कौन होगा? जो Justice नहीं करेगा वो अनजस्ट मैन होगा, और अनजस्ट वही हो सकता है जो एक टायरेंट हो, is more blessed than that of the, ये यहां पर छूट गया पता नहीं क्या था, हाँ, then that of the, uh, just man, वो आपका Philosopher King जो है, Philosopher King जो है उसे जस्ट मैन कहा गया है, ठीक है, ठीक है, और अनजस्ट मैन है हमारा टायरेंट और Philosopher King है हमारा जस्ट मैन। लेकिन इसने कहा है कि जो टायरेंट जो होगा ना वो ज्यादा ब्लेस्ड होगा, क्योंकि वही फलेगा फूलेगा, अच्छे लोगों की तो वैसी वैल्यू नहीं है। The discussion concludes by refuting, uh, Thrasymachus argument and designating the most blessed life as that of the just man and the most miserable life as that of the unjust man. लेकिन धीरे धीरे इसने बोला कि most blessed life as that of the just man, just man की धीरे धीरे ब्लेसेड लाइफ होगी और अनजस्ट को इसका खामियाजा भुगतना पड़ेगा। ठीक है, लास्ट बुक की ओर आते, देखने में आपको छोटा सा लग रहा होगा लेकिन ये मोस्ट इंपॉर्टेंट बुक है। क्यों? क्योंकि जो Twice removed from reality वाली जो बात है, इमिटेशन की जो बात है, वो Poets की जो बात की गई है वो बुक 10 में ही की गई है। Socrates finally rejects any form of imitative art and concludes that such artists have no place in just city. ये बोलता है कि ऐसे आर्टिस्ट जो इमिटेशन करते हैं उनके लिए कोई भी जगह नहीं है just city में। ठीक है, Artists create things but they are only different copies of the ideas of the original. Imitation of the imitation, twice removed from reality, artist, poet, सब वो वाली बात जो मैं समझा चुका हूं वो बुक 10 में है, ये याद रख लेना। ठीक है, लो जी, रिपब्लिक हो गई खत्म। <clears throat> अब मैं आपको थोड़ा सा बताऊंगा कि पोएट्री के बारे में क्या कहता है, फिर हम खत्म करेंगे। ठीक है, बहुत लंबा हो गया लेक्चर है ना, लेकिन ये सच में बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। मुझे खुद भी बहुत टाइम लगा और मैं सच में बिलीव करता हूँ कि आपको भी इससे बहुत हेल्प होगा, है ना। इसके नोट्स मैं फ्यूचर में प्रोवाइड करूंगा जिसमें इससे भी, इसके साथ साथ और भी एक्स्ट्रा डिटेल्स एडेड होगी, है ना। What he says about poetry, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। Poetry has no organic unit, unity नहीं है, ना ही इसमें डेकोरम है, इमोरल है ये, झूठ बोलते हैं Poets. किसके बारे में? गॉड्स के बारे में। अब मैं एक पोएट हूं, मैंने लिख दिया यार मेरी जो महबूबा है सबसे सुंदर है, कोई डेकोरम नहीं है। जॉन डन ने क्या क्या लिखा है, हर कुछ लिखा है उसने, जिसे हम बच्चों को पढ़ा भी नहीं सकते, शर्म आ जाती है। तो वो है डेकोरम। मैं खुद भी पोएट हूँ, लेकिन मैं अभी आपको Plato के आइडियाज बता रहा हूँ, मुझे तो बड़ा पसंद है। इमोरल है वो, क्योंकि गंदी बातें करते हैं हम कई बार उसमें। अब वो बोल रहा है यार तू आजा, हम भी कुछ कर लेते हैं, हम भी यूनाइट हो जाते हैं इस मक्खी में जो हमारा खून यूनाइट है उस तरीके से। इमोरल है यार, क्या बंदा है वो। चलो उसके थॉट्स है भाई। झूठ भी बोलते हैं Poets कि मेरी महबूबा जो है वो प्लैनेट्स सारे एक तरफ और मेरी महबूबा एक तरफ, तो ये क्या झूठ ही है एक हिसाब से। भगवान के बारे में भी झूठ बोलता है। तो ये बोलता है कि Poets को तो मेरे को चाहिए ही नहीं बस। Poet composes poetry only when he is inspired by the muse. देखो एक पोएट तभी लिखता है जब किसी कहीं से उसको इंस्पिरेशन मिलती है, म्यूज होता है जिससे इंस्पायर होता है पोएट। मैं खुद भी जब शायरी करता हूं कहीं ना कहीं से मुझे इंस्पिरेशन चाहिए होती है। तो ये बोलता है कि यार जिस म्यूज पे पोएट का कंट्रोल ही नहीं है वो उस म्यूज पे डिपेंड है जिस पे उसका कंट्रोल ही नहीं है, तो आप कैसे उस पे भरोसा कर सकते हो? मतलब कि वो कैसे एक सेफ गाइड बन सकता है आपका, क्योंकि जिस चीज पे वो डिपेंड है वो उसका कोई, उसका कंट्रोल नहीं है उस चीज पे, है ना। म्यूज पे कोई कंट्रोल नहीं है पोएट का। Next point, Plato regards poetry as a product of an inferior part of the soul. आत्मा का सबसे इंफीरियर पार्ट है क्या? पोएट्री। ठीक है। अगला, पोएट्री अफेक्ट्स इमोशंस। ये जो है इमोशंस को करती है, ना कि रीजन को। मतलब कि हमें नॉलेज नहीं देती है, ये इमोशंस के साथ खेलती है बस। हमारे हार्ट पे अटैक करती है, हमारे इंटेलेक्ट पे कोई सुधार नहीं लाती है। ठीक है। ये कहता है कि मॉरल लेसन होना चाहिए यार, कुछ तो यार, कुछ तो शर्म करो, है ना। A poet is a good artist only when he is a good teacher. ये बोलता है कि यार भाई पोएट तू तभी अच्छा है अगर तू एक अच्छा आर्टिस्ट तभी है, मेरे भाई पोएट तू एक अच्छा आर्टिस्ट तभी है जब तू एक अच्छा टीचर है। मतलब कि if you are teaching something from your poetry only then you are a good artist, है ना। तो इसके बारे में बात करता है। Drama के बारे में क्या बोलता है? Drama according to Plato is a branch of poetry. इसको भी इसने पोएट्री से मिक्स कर दिया, अब इसकी भी ये बजाएगा। अभी देखो, it is also twice removed from reality, it is emotional in appeal. ये भी इमोशंस पे अटैक करता है। It appeals to baser instinct. याद रखना, सबसे जो निचला स्तर है ना हमारे इंस्टिंक्ट का, उसको अपील करता है, क्योंकि ये क्वेरल इंट्रोड्यूस करता है, लेमेंटेशन, थंडर एटसेट्रा। ठीक है, तीन चौड़ैलो वाला मैकबेथ में थंडर है ना, कोल्ड्रन कोल्ड्रन बबल क्या है वो, where shall we three meet again in the lightning फलाना फलाना एंड रेन, कुछ ऐसा है तो उस टाइप का।
तो भाई आज तो मेरे गले में भी दर्द हो गई सच में, इस लेक्चर में काफ़ी लंबा हो गया, काफ़ी बर्डनसम लेक्चर था। और मैं उम्मीद करता हूं आपको बहुत नॉलेज मिली होगी आज, है ना। तो इसको ना आपने शेयर करना है यार, बहुत मेहनत लगी है, मेरी मेहनत को लोगों तक पहुंचाए, मैं आपसे यही उम्मीद करूंगा, है ना। और अब हमने क्रिटिसिज्म शुरू कर लिया है तो धीरे धीरे मैं एक एक आपको क्रिटिक के बारे में बताता जाऊंगा, इसी तरीके से कुछ भी नहीं छोड़ूंगा, ठीक है। और दाना व्लॉग्स नाम से मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा, अगर नहीं भी डाला तो दाना व्लॉग्स आपने सर्च कर लेना है, मेरा चैनल है, वहां पे व्लॉग्स डालता हूं। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो Dana Multitasker. और इसी के साथ मैं आपसे विदा लेता हूं, बहुत बहुत धन्यवाद।